नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करने वाले हैं एक जूट से जुड़ी हुई कंपनी है। देखिए आज के दिन बोर्ड की बैठक थी शेवियट लिमिटेड। ये buyback लेकर आई है, बहुत ही शानदार buyback है। 1370 का सीएमपी है, उसकी तुलना में 1725 पे कंपनी buyback लाई है, यानी 25% का प्रीमियम कंपनी पे करने के तैयार है buyback को जुटाने के लिए। आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे, चैनल पर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो देखिए कंपनी की प्रेस रिलीज आप देख रहे हैं, Cheviot company limited जूट से जुड़ा हुआ स्टॉक है और जूट से जुड़े हुए दो या तीन ही अधिकतर जो है मैक्सिमम स्टॉक होंगे, जो लूडलो है और शेवियट है, इनके ही नाम मेनली चलते हैं। चार दिसंबर आज की डेट में देखें कंपनी की बोर्ड की बैठक थी। यहाँ पे ये लोग शेयर्स का buyback करें दो लाख पचास हज़ार का यहाँ शो किया है, जो कि टोटल इक्विटी का तीन पॉइंट निन्यानवे परसेंट का है और buyback कर रहे हैं सत्रह सौ पच्चीस के प्राइस पे, जो कि टोटल अमाउंट बनेगा forty three crore twelve lakhs fifty thousand. तो ये कंपनी ने यहाँ पर मेंशन किया है। उसके अलावा देखिए buyback के लिए भी रिकॉर्ड तय की जाती है। The board of director have fixed Friday seventeen December two thousand twenty one as a record date for the purpose of determining the beneficial owners of the share holders. यानी सत्रह दिसंबर को जिसके डीमेट में शेयर्स अवेलेबल रहेंगे डिलीवरी बेसिस पे, वो रिकॉर्ड डेट तक जिसके होल्ड रहेंगे वो इसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे। चाहे किसी भी प्राइस पे आपने शेयर बाय कर रखे हों, इस प्राइस पे बेचने के लिए आप बिड लगा पाएंगे। तो ये एक ज़रूरी जानकारी आपके लिए। अगर आपने बाय कर रखे हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, या बाय करना चाहते हैं, जो भी आपका आउटलुक है स्टॉक के बारे में। उसके अलावा आगे बात करें कंपनी के कुछ फाइनेंशियल्स के बारे में, तो देखिए 850 करोड़ की कंपनी की मार्केट कैप है, काफ़ी छोटी कंपनी इसको आप कह सकते हैं, लेकिन बुक वैल्यू बहुत ही ज़बरदस्त है, एक हज़ार अट्ठासी रुपये की बुक वैल्यू कंपनी की एक शेयर की एक हज़ार अट्ठासी है। उसकी तुलना में पीबी का रेशियो एक पॉइंट छब्बीस का चल रहा है, यानी तेरह सौ सत्तर पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। इस हिसाब से आपको फिर भी इतना महंगा नहीं दिखेगा, लेकिन जब आप पी देखेंगे तब आपको थोड़ा एक्सपेंसिव दिख सकता है। आठ पॉइंट अट्ठासी का पी है और इस सेक्टर में काम करने वाली कंपनीज का पी बारह पॉइंट अस्सी का है। स्टॉक की फेस वैल्यू दस की है, जो कि अनस्प्लिटेड है। उसके अलावा कंपनी का पिछले पाँच क्वार्टर्स का आप रेवेन्यू देखेंगे तो सितंबर बीस से सितंबर इक्कीस में 94 करोड़ के सामने वन ट्वेंटी नाइन करोड़ का पोस्ट किया और पिछले क्वार्टर से भी 123 करोड़ के सामने 128 करोड़ का है। और मार्च में अधिकतम अधिकतम कंपनी ने रेवेन्यू दर्ज किया था, उसकी तुलना में अभी भी आपको स्लाइटली डिक्लाइन ही देखने को मिले मिल रहा है। उसके अलावा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे, पैट यानी शुद्ध मुनाफा कंपनी का 14 करोड़ से साल दर साल बढ़ के 25 करोड़ का यानी करीब डबल के पास आया है और क्वार्टरली बेसिस पे भी 3 करोड़ की यहाँ बढ़त लिए हुए है। और मार्च के क्वार्टर में जो कंपनी ने 25 करोड़ का पोस्ट किया था उसके सामने पूरा का पूरा सेम ही पोस्ट किया गया है। आने वाले क्वार्टर में उम्मीद है कंपनी कुछ अच्छा कर पाएगी, क्योंकि हाल ही में गवर्नमेंट की खबरें आई थी कि सामान की पैकेजिंग, अनाज की पैकेजिंग के लिए जूट को कंपलसरी कर दिया गया। इसके बाद लूडलो और ये सारे जूट के जो स्टॉक्स हैं काफ़ी अच्छी तेज़ी बनाए थे और आने वाले क्वार्टर्स में कंपनी की बुक्स पे अच्छा इंपैक्ट इन चीज़ों का आएगा। तो देखिए शेवियट का डेली चार्ट अगर देखेंगे तो स्टॉक अपने 2000 से भी ऊपर के हाइज लगा चुका है, 2000 2050 तक जाकर काफ़ी तेज़ी से स्लिप हुआ और उसके बाद फिलहाल स्टॉक 1250 के आसपास काफ़ी लंबे समय ट्रेड करके वहाँ पे सपोर्ट लिया। और पिछले 3-4 दिनों में देखेंगे तो ग्रीन कैंडल भी फॉर्म की अपने नीचे के स्तरों से काफ़ी हद तक सुधार स्टॉक में आया है।
और हाल ही का एक ये पैटर्न का कंप्लीशन स्टॉक ने करके ब्रेकआउट दिया है, जो कि 1350 के ऊपर का आपने देखा, 1370 के आसपास स्टॉक की क्लोजिंग है। नेक्स्ट टारगेट की बात करूं तो देखिए डेली चार्ट पे अगले टारगेट काफ़ी ऊंचे बनते हैं जो कि 1500 के हैं। वो इस वजह से क्योंकि स्टॉक लो लिक्विड है, काफ़ी तेज़ मोमेंटम देता है, हाई बीटा स्टॉक भी आप इसको समझ सकते हैं। अगला टारगेट मेरे ख्याल से 1500 का समझ सकते हैं। 1350 पे एक सपोर्ट ले सकता है बाय the way market की कंडीशंस की वजह से अगर स्लिप होता है, और फिर अल्टीमेट सपोर्ट तो खैर 1250 पे स्टॉक के पास है ही। केवल buyback के लिए एंट्री बनाने का यहाँ पे कुछ खास औचित्य नहीं मिलेगा। हाँ, आपको लंबी अवधि का भी व्यू है साथ में, तो यहाँ बाय बना सकते हैं, साथ ही साथ buyback के लिए भी एलिजिबल इस चक्कर में आप हो जाएंगे। कमेंट करके बताइएगा अगर आपने ले रखा है, आपका क्या ओवरव्यू है स्टॉक के बारे में। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।